नमस्कार मैं हूं कुमार गजेंद्र जन्पत ओंदा स्पॉर्ट में आपका स्वागत है आम आदमी पार्टी की मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं अब एक वाद फिर राज्यसवा के अंदर आम आदमी पार्टी के सांसत रागव चड़ा फरजी वाड़े के आरोपों से घिर गए हैं रागव चड़ा ने जिस तरीके से राजसभा के अंदर फरजी तरीके से सलेक्टिंग कमेटी को एक प्रस्ताव भेजा और उस पर फरजी हस्ताक्षर करें ये बेहद गंभीर मामला हुआ है और इस पर जल्दी ही रागव चड़ा के खिलाफ कानूनी कारवाई हो सकती है प्रस्तावाई इस तरीके कि कि अगर राजसभा ने इस पर जाच कराई और ये मामला पुलिस को घिर दिया तो पुलिस इस मामले में अधर चड़ा इसमें दोसी पाये जाते हैं तो रागव चड़ा की सांसदी भी जा सकती है यानि के रागब चड़्डा को बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है राज्यसवा से रागब चड़्डा पर आरोप है कि उन्होंने फर्जी तरीके से पांस सांसदों के नामों का इस्तेमाल कर दिल्ली सेवा बिल 2023 को सलेक्टिंग कमेटी में भेजने का प्रस्ताव रखा थ इसमें उन्होंने जिन पांस सांसदों के नाम रागब चड़्डा ने ना तो उनसे कोई बात की गई और ना ही उनसे हस्ताक्षर लिये गए यानि कर दिया और उस बता रहे से वनों वर रागब चड़्ड़्डा या उसके लोगों ने फरजी तरीके से हस्ताक्षर भी कर दिये मामला खुले के बाद पांचो सांसद विसेसा अधिकार हनन की सिकायत लेकर कमेटी के पास पहुँचे और उन्होंने सेलेक्टिंग कमेटी के सामने अपनी जो सिकायत दी के हमने ऐसा कोई प्रस्ताव पर साइन नहीं किया था और ना ही हूं हमने सह प्रस्ताव था उसके अंदर कैसे डाला और उस पर हमारे हस्ताक्षर कहां से यह बड़ा मामला हो गया है जो के रागव चड्डा की अगर दर्ज हुई और सेलेक्टिंग कमेटी ने इस पर एक्शन लिया तो इस पर रागव चड्डा को राज्यसवा से बर्खास्त करके उ उन्होंने जिस तरीके से प्रस्ताव पेश कर दिया सेलेक्टिंग कमेटी के सामने यह बेहत गंबीर मामला हो सकता है गलत तरीके से पांचों सांसदों के नाम का इस्तिमाल किया गया उन पर हस्ताक्षर किये गए और सांसदों के अंदर ही सांसदों के नाम का परजी तरीक सेलेक्टिंग कमेटी को इस प्रस्ताव पर जो बिल था जो दिली सेवा बिल था 2023 उस पर सहमती देकर उसे सेलेक्टिंग कमेटी के पास भेजने का पूरा प्रस्ताव दे दिया गया तो ये एक बहुत ही गंभीर मामला था रागब चड़ा इन सभी आरोपे से गिर गहे हैं और ये जो सान सत्ते उनके हम आपको नाम बता देते हैं कौन पास सान सत्ते जिनके नाम रागब चड़ा ने अपने प्रस्ताव के अंदर फरजी तरीके से लिख दिये और सोर्स बतात सaroo कैसे कर सकते हैं इन जो जिन पास सान सतॐ के नाम परस्ताओं में दी गए और जिनके पशा चाप कि जैसा कि सोस बताते हैं तो उन में थे सुझासू प्रवेदी जो तो outय G वीजी और आचे किसाते है कांग नोन कौयंक की सांषज है सस्मित यास पात्राइंग को सांषज है और या यह पूरा मामला निकल कर सामने आया है यह बेहत गंभीर है और अभी तक बताया यह जान Unter अभी तक संसद के इतिहास में ऐसा कोई मामला सामने नहीं आया है जिसमें कि किसी सांसद ने फरजी तरीके से कुछ अन्य अपने सासी साथी सांसदों के नाम भी लिख दिये हो परस्ताव के अंदर और उन पर फरजी हस्ताक्षर भी कर दिये गए। सैसन के लिए लेकिन उन्होंने जो बयान दिया है आमादवी पार्टी के संजे सिंग ने उन्होंने सीधे-सीधे ग्रह मंत्री पर कोई पर ही आरोप लगा दिया है और उनको लपेटे में लेते हुए कहा है कि ग्रह मंत्री अमिशाह सदन में जूट बोल रहे हैं कि जो जो राजनितिक लोग पता रहे हैं कि ऐसा कोई मांला कहीं पर भी नहीं हो सकता है जहांपर कि प्रस्ताओं के अंदर किसी सांसक्त का नाम लिखना हो और उनके हस्ताक्शर ना करने हो या सहमती ना लेनी हो ऐसा हो कई पर भी नहीं होता है यह तो संसत का बहुत बड़ा मामला है लेकिन कहीं पर भी नहीं होता है हाला कि ग्रह मंच्री खुद इसकेक मिली है että आम आदमी पार्टी के सांसद हैं रागव चड़्डा उन्होंने selecting committee को जो प्रस्ताव भेजा है उसमें फर्जी तरीके से नामों का इस्तेमाल किया गया है और जिन लोगों के नाम जिन सांसदों के नाम उस प्रस्ताव में डाले गए हैं उन की सहमती भी नहीं ली गई इस प ने राज्य सभा के अंदर दिया था उन्होंने खुद इसम पर आरोप लगाए थे और उन्होंने का कि इसकी जाच कराई जाएगी यानिके ग्रह मंत्री इशारा उशारों में बिलकुत साफ बोला कि इसको पुलिस के पास भेज दियाना जाना चाहिए और इस पर फिर फिर दर्ज की जानी चाहिए और जाच की जानी चाहिए और एटम ने ये भी कहा हो मिनिस्टर ने ये भी कहा कि ये जाच का विशह है कि मोशन में कैसे पास सांसदों के नाम डाल दिये गए और पास सांसदों के उस मोशन के उपर हस्ताक्षर कर दिये बहुत ह गंभीर मामला ये निकल के सामने आया है यानिके अगर इसमें F.I.R. दर्ज होती है और जिसमें जाच होती है तो रागव चड़ा सीधे सीधे इसमें अगर दोशी पाए गए तो उनकी संसस सदस्यता खतम हो चकती है उनको बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है यानिके की तरफ से यह इशारा किया गया था और केजरिवाल ने अब जो राजनेतिक पंडित जो बताते हैं जो कयास लगाए जा रहे हैं उसके हिसाब से खुद अरविंद केजरिवाल ने ही रागव चड़ा को फसा दिया है यानिके रागव चड़ा एक और सिकार बन गए हैं अर रागव चड़ा की सांसदी जाती है तो यह अरविंद केजरिवाल की एक और परदे के पीछे की जीत होगी तो कि रागव चड़ा बहुत समय से बताया यह जा रहा है कि रागव चड़ा बहुत समय से अरविंद केजरिवाल के इशारे निशाने पर थे और वो काफी समय से उनका टारगेट बने होए थे उन्हें पार्टी के अंदर साइड लाइन भी किया गया था लेकिन क्योंकि वो राजसवा की सीट हासिल कर चुके थे इससे पहले बहुत तेज निकले रागव चड़ा भी कि उन्होंने अर्विंद केजरीवाल के खिलाफ जाने से पहले जो भी उनका कोई रिस्ता सोर्स जो बताते कोई रिस्ता था जो बाद में खतम हुआ उस रिस्ते की वजह से जो रागव चड़ा ने जिस तरीके से चलाकी से राजसवा की संसस सदस्यता ली और इसके बाद अर्विंद केजरीवाल को ही पीट दिखाती यानिके उनको साइड गया तो इस से अर्विंद केजरीवाल बहुत समय से चिड़े होए थे और रागव चड़ा को बरफ में लगाना चाते थे यानिके यह पूरी जो साजिस राजसवा जैसे बड़े उच्च सदन के अंदर रची गई रागव चड़ा के खिलाप तो वो खुद अर्विंद के जरीवाल ने ही रची और उन्होंने ही उनके ही इसारे पर हमने कह रहे हैं हमारे सोस कह रहे हैं उनके ही इसारे पर रागव चड़ा से राजसवा के अंदर एन उस वक्त यह गल्ती कराई गई जिस वक्त दिल्ली सेवा बिल 2023 पेस किया जा रहा था और बहुत ही important matter था यह द इस selecting committee को रागव चड़ा ने अचानक एक प्रस्ताव भेजने की कोशिस की इस एक प्रस्ताव भेजा जिसमें के सुधान सुत्रवेदी नरहरी सिंग अमीन पांग नोन कॉन्यक सस्मिस पात्रा और एम थांबी दुरई के नाम लिख दिये गए और सोर्स यह बताते हैं सूत पूरा फर्जीवाडा राज्य सावा के अंदर ही किया गया जो वहाँ पर लगे cctv कैमरों के अंदर भी कैच हुआ होगा कैद हुआ होगा और क्योंकि वहाँ पर चैनल लोकसवा चैनल चलता है जिसको अब राज्यसवा और लोकसवा चैनल को दोनों को मिलाके संसद टीवी कर दिया गया है तो संसद टीवी के अंदर भी ये पूरी वारदात कैद हुई होगी जिस वजह से रागव चड़ा किसी भी तरीके से इस माम मामले को नकार नहीं सकते हैं यानि कि सीदे सीदे रागव चड़ा अब अयोग गोसित करार कर दी जाएंगे अगर यह मामला पुलिस के पास पहुंसता है और इसके आगे की भी जाच परताल अगर होगी तो इस मामले में जो परते खुल के सामने आएंगी वो जाच के अबाव है जो कानून के सिकंजे में बुरी तरीके से फस चुके है यानि कि रागव चड़ा से जो है अर्विंद केजिवाल ने परदे के पीछे जिस तरीके से दुस्मनी निकाली है और उनको जिस तरीके से इस सलेक्टिंग कमेटी के प्रस्ताव में जो मुशन लाया जा है क्योंकि आम आदमी पाइटी के इशारे पर ही रागव चड़ा ने इस तरीके का खतरना कदम राज्यसवा के अंदर उठाया और उन्होंने फर्जी हस्ताक्षर करके अपने ही पैर पर कुलाडी मार ली या यू कहिए कि अपना ही पैर कुलाडी पर दे मारा और अब अब तक इस मामले में फाया पुलिस फायार दर्ज कर ले कि मामला राज्यसवा से जुड़ा हुआ है इसलिए पुलिस इसमें बहुत तेजी से काम करेगी और सारे जो CCTV फुटेज है और पूरा रिकॉर्ड रिकॉर्ड जो है उसको भी अपने पास एक तरीके से सेव कर लिय गया, रख लिया गया है, ताकि जरुवत पड़ने पर उस वक्त की सारी चीजें पुलिस को मुहया कराई जा सकेए या जो जाज कमैटी होगी उसके सामने भी पेस्ट नीजा सकेगी, इसके बाद ही वो इस पूरे मामले को मंजूरी लेने के पूरे मामले को पुलिस के पास भेज दिया जाएगा यानि रागव चड़ा पूरी तरीके से घेल चुके हैं और जल्दी ही उनकी जो संसर सदस्यता है वो जाने वाली है यह ऐसा दूसरा मामला होगा इससे पहले राहुल गांदी की संसर सदस्यता जा चुकी थी और लेकिन उनका मामला दूसरा था क्योंकि उन्होंने जो है अपनी चुनावी सभा में मोदी सरनेम को लेकर एक तरीके का सवाल खड़ा किया था उसको लेकर उनके उपर एक मुकदमा दायर किया गया था गुजरात की अदालत में जिसके बाद वहां से दो साल की सजा मिल लेके बाद राहूल गांदी की संसत सजस्यता चली गई थी हलाकि अब संसत सजस्यता सुप्रीम कोट के आदेश के बाद बहाल कर दी गई है माने निये सुप्रीम कोट ने कहा इस पूरे मामले को लगवग नकार दिया है और उनके कहने पर अब राहूल गांदी को संसत के अंदर एंट रागव चड़ा का मामला दूसरा है और वो एक किर्मिनल केस में फस्ते नजर आ रहे हैं रागव चड़ा अब अपने आप में अपने बचाव में जिस तभी किसे बाते कर रहे हैं उन्होंने आज प्रेस के सामने जब वो पढ़े और प्रेस में उन्न से कुछ सवाल पूछन उन्होंने किया है उन्होंने बहुत चिर्टे हुए किया कि जब उसका सेलेक्टिंग कमेटिका नौटिस मुझे मिलेगा तो मैं जवाब दूँगा अधर वाई आपका है चिंता कर रहे हैं मैं दे दूंगा ना जवाब तो ये भी एक तरीके से कहा जाए तो मीडिया के सामने भी रागव चड़ा ने खिस्यानी बिल्ली खमा नोचे वाली जो कहावत थी उसको चरितराथ किया और रागव चड़ा ने बहुत ही रूटली जो बिहेव मीडिया के सामने किया है उससे साब पता लगता है कि रागव चड़ा को अचानक एक पॉन कॉल के बाद इस तरीके इसे उनसे हरकत कराई गई और उन्हें अब फसा दिया गया है राज्यसवा के सामने अगर आपको मेरी खबर अच्छी लगी हो तो इस पर आप लाइक कमेंट्स और सब्सक्राइब जरूर करें इससे मुझे उर्जा मिलती है जैहिन चैभारत